जोहार, Jan-Man Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं आनंद कुमार। मुझे ऐसा लगता है कि झारखंड भाजपा में नेताओं का अकाल पड़ गया है। आप पूछेंगे कैसे, तो मैं पिछले दो-तीन दिनों में घटी दो घटनाओं के आधार पर ऐसा कह रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा है। पहली घटना है झारखंड भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में जयप्रकाश भाई पटेल के नाम का विरोध, और दूसरी घटना है भाजपा की राष्ट्रीय टीम में रघुवर दास और आशा लकड़ा को रिपीट किया जाना। इन दोनों बातों की चर्चा करेंगे, लेकिन पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है। साथ ही वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं। तो शुरू करते हैं Jan-Man Ki Baat. और दोस्तों, बात की शुरुआत विधायक दल के नेता के चयन से। इस बारे में जो जानकारी निकलकर अब तक सामने आई है उसके अनुसार पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास चाहते थे कि जयप्रकाश भाई पटेल को भारतीय जनता पार्टी विधायक दल का नेता बना दिया जाए। झारखंड भाजपा के प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी को उन्होंने राजी कर लिया था और इसके बाद आनन फानन में पिछले दिनों जयप्रकाश भाई पटेल की मुलाकात दिल्ली में भाजपा के वरिष्ठ नेताओं से कराई गई थी और जयप्रकाश भाई पटेल जिस बॉडी लैंग्वेज के साथ रांची लौटे थे उससे लग रहा था कि उनके नाम की घोषणा बस महज औपचारिकता रह गई है और नेता के चुनाव के लिए जो बैठक होनी थी उसके बाद वे फूल मालाओं से लदे कैमरों को बाइट देते हुए दिखाई देंगे, बस ऐसा ही लग रहा था। लेकिन हुआ इसका बिल्कुल उल्टा। विधायक दल की बैठक में भारी विरोध हो गया और जब सहमति नहीं बनी जयप्रकाश भाई पटेल के नाम पर तो मामला आलाकमान पर छोड़ दिया गया। झारखंड भाजपा के नेताओं ने, कर्णधारों ने इस स्थिति की कल्पना भी नहीं की थी। भाजपा में जी भाई साहब कहने की और सुनने की प्रवृत्ति इतनी ज्यादा है कि किसी ने सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। कॉरपोरेट सिस्टम पर चलने वाली भाजपा में आजकल वैसे भी विचारों को और सुझावों को और असहमतियों को महत्व नहीं दिया जाता, सिर्फ आदेश को सिर झुकाकर यस सर कहकर मान लिया जाता है। तो झारखंड में भी यह मान ही लिया गया था कि जैसे भाजपा के देश भर के सारे कार्यकर्ता नरेंद्र मोदी और अमित शाह के नाम पर सिर झुकाकर सही गलत सब फैसला मान लेते हैं, वैसे ही जयप्रकाश भाई पटेल को विधायक दल का नेता भी मान लिया जाएगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। विरोध के स्वर फूट गए और सिर्फ स्वर ही नहीं फूटे, भारी विरोध हुआ। भाजपा विधायक दल के नेता के चयन के लिए वहां बैठे लक्ष्मीकांत वाजपेयी और दिल्ली से पर्यवेक्षक के रूप में आए केंद्रीय मंत्री अश्विनी केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे भारी असमंजस में फंसे। उन्होंने तो सिर्फ सोचा था कि नेता के नाम की घोषणा करेंगे, जय जयकार लगेगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन जब विरोध हो गया तो तय हुआ कि राज्य प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी और पार्टी के केंद्रीय पर्यवेक्षक अश्विनी चौबे एक एक विधायक से बात करेंगे और सबसे तीन तीन नाम मांगे जाएंगे और फिर इन सभी नामों को केंद्रीय नेतृत्व के पास भेज दिया जाएगा और नेतृत्व ही विधायक दल के नेता का नाम तय करेगा। सूत्र बताते हैं कि रघुवर दास की इच्छा थी कि जयप्रकाश भाई पटेल भाजपा विधायक दल के नेता बने। हालांकि खुलकर इस पर कोई बात नहीं करता, कुछ सामने से नहीं कहता है, लेकिन चर्चा यही है कि रघुवर दास ने ही चूंकि जयप्रकाश भाई पटेल को BJP में शामिल कराया था, इसलिए वे चाहते थे कि पटेल भाजपा विधायक दल के नेता बने। साथ ही इससे कई संदेश भी जाते, कई नए समीकरण भी बनते। पहला तो ये कि झारखंड भाजपा के अंदर अभी भी रघुवर दास की चलती है, ये संदेश जाता, लेकिन ऐसा हो न सका और इसका विरोध हो गया। दूसरा कि कुर्मी वोटों को इससे साधने की कोशिश होती, क्योंकि भाजपा के पास फिलहाल कोई कुर्मी नेता नहीं है। और तीसरा, बाबूलाल जयप्रकाश भाई पटेल और रघुवर दास की तिकड़ी बनाकर आदिवासी, कुर्मी और ओबीसी का संतुलन साधा जा सकता था, लेकिन इस पर विरोध हो गया है। अब भाजपा पसोपेश में है। विधानसभा का यह सत्र अगले शुक्रवार यानी 4 जुलाई को खत्म हो जाएगा और इस समय विधायक दल का नया नेता नहीं चुना जा सका तो babulal marandi ही इस सत्र में नेता बने रहेंगे। उसके बाद शीत सत्र में ही विधायक दल के नेता की जरूरत पार्टी को पड़ेगी। जयप्रकाश भाई पटेल के बारे में बात करें तो वे कुर्मी समुदाय से आते हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा के बहुत बड़े नेता थे। उनके पिता टेकलाल महतो उनके वे बेटे हैं। टेकलाल महतो का अभी भी उस इलाके में, उत्तरी छोटा नागपुर के काफी बड़े इलाके में प्रभाव है और जयप्रकाश भाई पटेल की पकड़ भी अच्छी है, उनकी छवि भी अच्छी है। और फिलहाल राम टहल चौधरी के जाने के बाद BJP jharkhand के पास कोई एक ऐसा कुर्मी नेता नहीं है जो समाज का वोट BJP की तरफ शिफ्ट करा सके। भारतीय जनता पार्टी में विद्युत वरण महतो जमशेदपुर से सांसद हैं, लेकिन वह कुर्मी नेता नहीं है। उन्हें कुर्मी होने की वजह से नेता बनाया गया है, टिकट दिया गया है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जमशेदपुर सीट पर कुर्मी निर्णायक मतदाता हैं। लेकिन विद्युत महतो राज्य के अन्य इलाकों में कुर्मी वोटों को BJP की तरफ शिफ्ट करा सकते हैं, इसमें मुझे संदेह है।
जमशेदपुर के कुर्मी समुदाय में भी विद्युत वरण महतो का उतना प्रभाव नहीं है जितना आज की तारीख में शैलेंद्र महतो, आस्तिक महतो, हरिमोहन महतो, फणी महतो आदि आदि महतो नेताओं का है। ऐसे में भाजपा को एक ऐसे कुर्मी नेता की तलाश है जिसे खतियान से एसोसिएट किया जा सके, क्योंकि भाजपा के पास फिलहाल जो पुराने चेहरे हैं, चाहे वह सीपी सिंह हो, विरंची नारायण हो, अनंत ओझा हो, नीरा यादव हो या कोई और हो, खतियान के साथ जुड़ाव नहीं रखते, खतियान से एसोसिएट नहीं करते। इसलिए कुर्मी समाज से आने वाले और बड़े नेता रहे टेकलाल महतो के पुत्र जयप्रकाश भाई पटेल को आगे करने की रणनीति बनाई गई। इसका एक उद्देश्य उत्तरी छोटा नागपुर और कोल्हान के इलाकों में तेजी से उभर रहे, तेजी से लोकप्रिय हो रहे युवा क्रांतिकारी नेता jairam mahto के उभार को कम करना भी लग रहा है। और आजसू के मुकाबले BJP भी एक अपना कुर्मी नेता उभारना चाहती है, क्योंकि भाजपा के सामने आजसू से तालमेल करने की जो सबसे बड़ी मजबूरी है वह इसीलिए है क्योंकि कुर्मी समाज में BJP अभी भी इतनी पैठ नहीं बना सकी है। आदिवासी समाज में उसकी पैठ है, ओबीसी में है, सवर्णों में है, लेकिन कुर्मियों में उतना नहीं है। 2019 के चुनाव में यह बात भाजपा देख चुकी है कि जिन जिन सीटों पर आजसू उनके मुकाबले खड़ी हो गई थी विधानसभा के चुनाव में, उनमें से कई सीटों पर उसने दूसरे या तीसरे नंबर पर रहकर BJP के उम्मीदवारों को हराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और यही कारण है कि इस बार भाजपा का आला कमान राज्य इकाई को यह संदेश दे चुका है कि आपको आजसू को साथ लेकर चलना है और ऐसा कोई काम नहीं करना है जिससे आजसू के साथ भाजपा के संबंधों में तनिक भी खटास आए। लेकिन भाजपा के विधायकों ने जयप्रकाश भाई पटेल का विरोध करके फिलहाल इस योजना में पलीता लगा दिया है। वैसे भी झारखंड भाजपा इंपोर्टेड नेताओं की पार्टी बनती जा रही है और बाहर से लाकर पद देने और चुनाव लड़ाने की परंपरा भी बनती जा रही है। सबसे पहला नाम इसमें अर्जुन मुंडा का आता है। उन्नीस सौ पंचानवे में अर्जुन मुंडा ने खरसावां से झारखंड मुक्ति मोर्चा के टिकट पर चुनाव लड़ा था और जीते भी थे। उन्होंने कांग्रेस के बाहुबली नेता विजय सिंह सोय को हराया था, लेकिन 2000 का चुनाव उन्होंने BJP के टिकट पर लड़ा। Jharkhand की पहली सरकार यानी babulal marandi की सरकार में कल्याण मंत्री बने और महज सवा दो साल के बाद 18 मार्च 2003 को अर्जुन मुंडा Jharkhand के मुख्यमंत्री बन गए। ऐसे हालात पैदा हुए। इसके बाद BJP ने जमशेदपुर सीट जीतने के लिए बहरागोड़ा से झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक विद्युत वरण महतो को शामिल कराया।
उन्हें लोकसभा का टिकट दिया गया, विद्युत वरण महतो सांसद बन गए, दो बार से सांसद हैं। इसी तरह BJP ने संथाल परगना में जेएमएम के कद्दावर नेता हेमलाल मुर्मू पर डोरे डाले। हेमलाल संथाल परगना के बड़े नेता माने जाते थे, कई बार विधायक रहे, झारखंड की सरकार में मंत्री रहे। भाजपा में बड़े तामझाम के साथ उनकी ज्वाइनिंग कराई गई और ऐसा लगा कि अब संथाल फतह के लिए हेमलाल मुर्मू अकेले ऐसे सेना नायक हैं जो पार्टी को कई सीटें दिलाएंगे। पार्टी ने उन्हें बुलाकर प्रदेश उपाध्यक्ष भी बनाया, लेकिन भाजपा में आने के बाद संथाल परगना के मतदाताओं ने उन्हें स्वीकार नहीं किया। हेमलाल लोकसभा का चुनाव लड़े, विधानसभा का भी चुनाव लड़े, लेकिन हरे रंग पर जो उन्होंने भगवा रंग का पेंट चढ़ाया था वो मतदाताओं को भाया नहीं। आखिरकार नौ साल BJP में रहने के बाद हेमलाल अपने घर वापस चले गए। उसी कड़ी में babulal marandi भी आते हैं। चौदह साल के बाद वे भाजपा में वापस हुए और प्रदेश अध्यक्ष बन गए और उसके बाद जयप्रकाश भाई पटेल को लाया गया और उन्हें भी विधायक दल का नेता बनाने की कोशिशें चल रही हैं, लेकिन फिलहाल मामला फंसा हुआ है। जानकारी के अनुसार भाजपा के विधायकों ने प्रभारी को और ऑब्जर्वर को कहा कि इंपोर्टेड नेता नहीं चलेगा। जो तीन नाम सुझाए हैं विधायकों में, उनमें जयप्रकाश भाई पटेल का नाम ही नहीं है, ऐसा मीडिया में खबरों में कहा गया है। जो तीन नाम हैं उनमें सीपी सिंह, विरंची नारायण और अनंत ओझा के नाम बताए जा रहे हैं। लेकिन अगर आला कमान पटेल को ही नेता बनाना तय कर लेगा विधायक दल का, तो बाकी विधायकों के सामने मजबूरी होगी कि वो इस फैसले को माने। लेकिन क्या चुनावी साल में भाजपा ऐसा करके विधायकों की नाराजगी मोल लेना चाहेगी, पार्टी में खेमेबाजी खड़ी करना चाहेगी? तो अब देखना है कि BJP जयप्रकाश भाई पटेल को ही विधायक दल का नेता बनाती है या फिर किसी दूसरे नेता के नाम पर मुहर लगती है। आपको बता दें कि झारखंड में सूचना आयोग और लोकायुक्त जैसी कई नियुक्तियां नेता प्रतिपक्ष के नहीं रहने के कारण लंबित पड़ी हैं, लंबे समय से लंबित हैं। babulal marandi को सत्ता पक्ष ने दसवीं अनुसूची यानी दल बदल का हवाला देते हुए नेता प्रतिपक्ष का दर्जा देने से इनकार कर दिया था। तो भाजपा जितनी जल्दी विधायक दल का नेता चुन लेगी, उतनी ही जल्दी नेता प्रतिपक्ष का मसला भी हल हो जाएगा। तो यह तो थी विधायक दल के नेता के चयन की बात। अब आते हैं जेपी नड्डा की नई टीम की घोषणा पर। नड्डा की नई टीम में झारखंड से उन्हीं दो लोगों को रिपीट किया गया है जो नड्डा जी की पुरानी टीम में थे, यानी रघुवर दास राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बने रह गए और आशा लकड़ा जो कि राष्ट्रीय मंत्री थीं अब राष्ट्रीय सचिव बन गई हैं। और इसलिए बन गई हैं क्योंकि मंत्री के पद को ही सचिव का नाम दे दिया गया है। लेकिन यह बात दिलचस्प है कि चौदह सीटों वाले झारखंड से सिर्फ दो लोगों को पदाधिकारी बनाया गया है केंद्रीय टीम में, लेकिन ग्यारह सीटों वाले छत्तीसगढ़ से तीन तीन राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाए गए हैं। छत्तीसगढ़ में इसी साल चुनाव होने हैं विधानसभा के और झारखंड में अगले साल विधानसभा के चुनाव होंगे।
तो अब या तो BJP को यह लगता है कि रघुवर दास अकेले ही दो तीन उपाध्यक्षों के बराबर हैं, ज्यादा सक्षम हैं, ज्यादा कैपेबल हैं, या फिर Jharkhand में भाजपा के पास दूसरा कोई नेता ही नहीं है जिसे भाजपा की राष्ट्रीय टीम में जगह दी जा सके। और रघुवर दास का मनोनयन यह भी जताता है कि Jharkhand में BJP की दुर्गति भले हो गई हो, लेकिन रघुवर दास का जलवा, उनका जलाल बरकरार है। रघुवर दास के साथ दो पूर्व मुख्यमंत्री, राजस्थान से वसुंधरा राजे और छत्तीसगढ़ से रमन सिंह भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में हैं। वे भी उपाध्यक्ष ही हैं, लेकिन ये दोनों चुनाव जीते हुए हैं। रघुवर दास अकेले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो विधायक नहीं हैं। और यह बात दिलचस्प है कि जहां कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की विधानसभा चुनावों में हार के बाद मुख्यमंत्री रहे बोम्मई को टीम में जगह नहीं दी गई, लेकिन रघुवर दास को रिपीट कर लिया गया। अब इसके दो ही अर्थ हो सकते हैं। पहला, भाजपा को यह लगता है कि अकेले रघुवर दास ही लोकसभा चुनाव में पार्टी को चौदह नहीं तो कम से कम बारह तेरह सीट तो दिला ही देंगे। और उसे यह भी लगता होगा कि आदिवासियों में babulal marandi और पिछड़ों में रघुवर दास इतने लोकप्रिय हैं कि भारतीय जनता पार्टी को और किसी नेता की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि सवर्ण वोटों को तो BJP अपनी जेब में मानकर चलती है। थोड़ी बहुत टेंशन उसे कुर्मी समुदाय की तरफ से है और इसी को साधने के लिए जयप्रकाश भाई पटेल को विधायक दल का नेता बनाए जाने की कवायद चल रही थी, हो सकता है अभी भी चल रही हो। लेकिन झारखंड भाजपा के लिए क्या हालात इतने आसान हैं? क्या इतने इतनी आसानी से BJP सारी चीजों को मैनेज कर लेगी और Jharkhand में चौदह नहीं तो कम से कम बारह सीटें ले आएगी? अभी तक जो मुझे संकेत मिल रहे हैं, जो मेरा अपना आकलन है कि भाजपा दस सीटों तक पहुंच जाए तो बहुत होगा। और अगर BJP को लगता है कि सिर्फ सोशल मीडिया पर फोटो अपलोड करने से, ट्विटर पर मुख्यमंत्री hemant soren पर हमले करने से, लंबी लंबी बातें लिखने से लोकसभा चुनाव में उसे सभी सीटों पर जीत मिल जाएगी, तो वह खुशफहमी में जी रही है। भारतीय जनता पार्टी के टॉप नेताओं को Jharkhand के हवाबाज नेताओं के मनगढ़ंत दावों से और पीआर कंपनियों के मैनिपुलेटेड सर्वे के भ्रम जाल से बाहर आने की जरूरत है। जितनी जल्दी वो इस भ्रम जाल से बाहर आ जाएगी, उतनी ही जल्दी उसे जमीनी हकीकत दिखाई देगी। लेकिन सवाल है कि क्या भारतीय जनता पार्टी के कर्णधार अपनी आंखें खोलकर जमीनी हकीकत देखने के लिए तैयार हैं? आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।